नमस्कार दोस्तों, यह बहुत बड़ी खुशखबरी है। रेलवे ने यात्रियों को दिया बहुत बड़ी राहत। जी हां, जैसा कि आपको पता है कि वेटिंग वाले स्लीपर में यात्रा नहीं कर पा रहे हैं और ऐसे में कहीं भी यात्रा करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भरा हो रहा है। ऐसे में कि जब त्योहारों का समय आ रहा है तो आपको पता है कि भीड़ बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। खास करके जो बात की जा रही है वो आने वाले महाकुंभ की की जा रही है। जी हाँ, इस बार 2025 में महाकुंभ लगने वाला है और इसी को ध्यान में रखते हुए रेलवे बोर्ड की चेयरमैन और सीईओ जया वर्मा सिन्हा ने कहा कि जनवरी 2025 में आयोजित होने वाले महाकुंभ के लिए इंडियन रेलवे पूरी तरह से तैयार है। जी हाँ, उन्होंने बताया कि महाकुंभ में रेलवे ने 900 स्पेशल ट्रेनों को जो है कि चलाने की तैयारी पूरी कर ली है। जैसा कि आपको पता होगा कि जब पिछली बार 2019 में महाकुंभ आया था तो उस समय 530 स्पेल, स्पेशल ट्रेन जो है चल रही थी, यानी कि 530, और इस बार 900 स्पेशल ट्रेनों को चलाने का पूरा प्लान रेलवे कर रहा है आने वाले जो त्यौहार है, खास करके जो महाकुंभ लगने वाले हैं प्रयागराज में। तो इस प्रकार से 900 रेलवों रेलवे का जो है कि पूरा सिस्टम तैयार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर और भी इसको बढ़ाया जा सकता है, यानी कि रेलवे बोर्ड पूरी तरह से तैयार है, क्योंकि आपको पता है कि रेलवे जो है कि Waiting Ticket को लेकर के, स्लीपर टिकट को लेकर के, tatkal ticket को लेकर के काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा मुसीबत हो रही है, आए दिन लोगों को सीट नहीं मिल रही है और भीड़ भाड़ में यात्रा करना पड़ रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है कि यात्रियों के लिए दुखद हो रहा है। लेकिन ऐसे में जब 900 ट्रेनों को उतारा जाएगा तो ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि रूट भी काफ़ी बिजी होगा, इससे काफ़ी ट्रेनें डिले भी होंगी, इसके कई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, लेकिन रेलवे पूरी तरह से तैयार है। इस पर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।